आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question है, रिएक्शन आपको दी हुई है P4 plus NaOH plus H2O। इस रिएक्शन को आपको बैलेंस करना है और कंप्लीट करना है। तो इस रिएक्शन को हम कैसे कंप्लीट करेंगे, यहाँ पे आपके पास P4 है, NaOH है और साथ में वाटर है। तो इसके प्रोडक्ट्स क्या बनते हैं, इसका एक तो प्रोडक्ट बनता है NaHPO2 और साथ में बन जाता है PH3 जो कि आपकी फॉस्फीन है, PH3, ठीक है। तो ये आपकी रिएक्शन है। अब आपको इसको बैलेंस करना है। अभी आप देखो तो यहाँ पे आपके पास चार फॉस्फोरस है, यहाँ पे दो फॉस्फोरस है बस। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, three N A H P O two कर देंगे। और जब three N A H P O two करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास थ्री और थ्री सिक्स हाइड्रोजन हो गए। अब क्या करेंगे, देखो क्योंकि यहाँ पे थ्री हो गया है तो यहाँ पे हमें थ्री लगाना पड़ेगा, थ्री एन ए ओ एच करने के लिए, ठीक है। अब फॉस्फोरस तो हमारे बैलेंस हो गए, three phosphorus plus one four, ठीक है। हाइड्रोजन देखें तो यहाँ पे थ्री प्लस थ्री सिक्स अभी हुए हैं, और लेफ्ट साइड पे देखें तो हमारे पास थ्री प्लस टू फाइव ही हाइड्रोजन हैं, ठीक है। एंड, uh, स्मॉल करेक्शन है, यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनता है वो N A H two P O two होता है, N A H P O two नहीं होता, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमने थ्री एन ए ओ एच कर दिया, अब कितना हाइड्रोजन हो गया हमारे पास, थ्री एंड टू फाइव, और यहाँ पे कितने हैं, सिक्स एंड थ्री नाइन। तो अब हम क्या करेंगे, ऑक्सीजन देखो तो यहाँ पे थ्री टू से सिक्स ऑक्सीजन है, यहाँ पे सिर्फ तीन और एक चार है, तो यहाँ पे हम थ्री लगा देंगे, ठीक है। तो ये आपका हुआ थ्री एच टू ओ। अब आप देखो हाइड्रोजन तो थ्री एंड सिक्स नाइन, और इधर भी नाइन है, छह हाइड्रोजन है, छह हाइड्रोजन बैलेंस्ड है, चार फॉस्फोरस, चार फॉस्फोरस बैलेंस्ड है। तो अब ये रिएक्शन हमारी बैलेंस हो गई है, ठीक है। तो बस ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पे प्रोडक्ट्स क्या बन रहे हैं, प्रोडक्ट्स पता हो तो बैलेंस आप रिएक्शन को कर सकते हो। इनऑर्गेनिक रिएक्शंस को याद करने का यही तरीका होता है कि हम प्रोडक्ट्स को याद कर लें कि जब P four N A O H और एच टू ओ कंबाइन करेंगे तो N A H two P O two और पी एच थ्री बनेगा। अब उसके अकॉर्डिंग हम रिएक्शन को मोल्ड करेंगे और उसको हम बैलेंस कर देंगे। That's all for the question.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।